जय हिंद साथियों, आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चंस लिए हैं ये Indian polity से संबंधित क्वेश्चंस हैं और कानून से संबंधित क्वेश्चंस हैं। अगर आपने कहीं से तैयारी कर रखी है तो उसकी रिवीजन के लिए ये वीडियो को बनाया गया है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, निम्नलिखित में से किसके द्वारा कानून का निर्माण किया जाता है? तो पहले आपने सोचना है, तो इसका आंसर आएगा विधायिका। आपको पता होगा ये चार अलग अलग डिपार्टमेंट हैं, चौथा एक मीडिया को जोड़ा गया है। देखिए जैसे विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका और मीडिया को भी अब जोड़ दिया गया है, इसको चौथा स्तंभ बोला जाता है। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित में से कौन न्यायपालिका से संबंधित नहीं है? तो इसका आंसर आएगा संसद। तो हाई कोर्ट, supreme court और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ये न्यायपालिका से संबंधित हैं और संसद न्यायपालिका से संबंधित नहीं है, संसद विधायिका से संबंधित है, क्योंकि यहाँ पर कानून का निर्माण किया जाता है। प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित में से कौन किसी घटना या मुद्दे को प्रशासन के सामने लाने के लिए लोगों की मदद करता है? तो इसका आंसर आएगा मीडिया, क्योंकि मीडिया किसी भी मुद्दे को हाईलाइट करके या किसी भी घटना को ऊपर उठा के पब्लिकली उसको फेमस कर देता है, जिसके द्वारा सरकार को पता चल जाता है या फिर प्रशासन को पता चल जाता है। प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित में से किसकी एफआईआर पुलिस द्वारा की जा सकती है? तो इसका आंसर आएगा बड़ी घटना, क्योंकि छोटी घटना की जो एफआईआर की जाती है वो किसी एक व्यक्ति द्वारा की जाती है, तो जो बड़ी घटना होती है उसकी एफआईआर पब्लिक कर सकती है या फिर पुलिस खुद कर सकती है। प्रश्न संख्या पाँच, एफआईआर का पूर्ण विस्तार करें। इसका आपको पता होगा, इसका पूर्ण विस्तार होता है फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, मतलब पुलिस को पहली जानकारी लिखाई जाती है, उसको बोला जाता है एफआईआर, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। प्रश्न संख्या छः, मंत्रिमंडल विधायिका या फिर कार्यपालिका दोनों में से किस से संबंधित हैं? तो इसका सही आंसर होगा विधायिका और कार्यपालिका दोनों से संबंधित हैं, क्योंकि कानून का जब निर्माण किया जाता है तो विधायिका में भी मंत्रिमंडल आते हैं और कार्यपालिका में कानून को लागू करने समय भी मंत्रिमंडल आता है। प्रश्न संख्या सात, किस पत्र पर व्यक्ति के अपराध के लिए धारा लिखी जाती है? तो इसका सही आंसर होगा चार्जशीट पर लिखी जाती है। तो एफआईआर पर नहीं लिखी जाती, कोर्ट से पेश करने के पहले चार्जशीट पर व्यक्ति के लिए धारा लिखी जाती है कि इसने कौन सा अपराध किया है, उसके लिए कौन सी धारा लगी है। प्रश्न संख्या आठ, निम्नलिखित में से कौन न्यायपालिका का हिस्सा है?
तो इसका आपको पता होगा, इसका आंसर आएगा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, क्योंकि देखिए हाई कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और supreme court ये सभी न्यायपालिका का हिस्सा हैं और ये मंत्रिमंडल और संसद ये अलग आ जाते हैं, ये न्यायपालिका में नहीं आते हैं। तो न्यायपालिका में किसका काम होता है? सभी जजों का काम होता है। प्रश्न संख्या नौ, निम्नलिखित में से कौन राज्य के लिए कानून का निर्माण करता है? तो इसका आंसर आएगा विधानमंडल, क्योंकि देखिए संसद किसके लिए कानून का निर्माण करती है? ये पूरे इंडिया के लिए कानून का निर्माण करती है और विधानमंडल सिर्फ राज्य के लिए कानून का निर्माण करते हैं। प्रश्न नंबर दस, एम एल ए और एम एल सी किससे संबंधित होते हैं? तो इसका आंसर आएगा विधानमंडल। देखिए विधानमंडल के दो हिस्से होते हैं, एक विधानसभा और एक विधान परिषद। विधानसभा को बोला जाता है लेजिस्लेटिव असेंबली और इसमें जो बैठता है उसको बोला जाता है मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, मतलब एम एल ए। और दूसरा विधान परिषद, तो इसमें जो बैठता है उसको बोला जाता है मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल, तो इसका मतलब होता है एम एल सी। जो इसमें बैठेगा उसको क्या बोला जाएगा? एम एल सी। और दूसरे पासे देखिए ये संसद होती है और संसद में, संसद को इंग्लिश में कहा जाता है पार्लियामेंट, और जो इसमें बैठेगा वो बोला जाएगा उसको मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, ठीक है। तो जो संसद में बैठेंगे उसको एमपी बोलेंगे, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, और जो विधानमंडल में बैठेंगे उसको एमएलए या फिर एमएलसी बोलेंगे। प्रश्न संख्या ग्यारह, निम्नलिखित में से सबसे ताकतवर कौन है? तो इसका सही आंसर आएगा विधायिका। देखिए विधायिका कैसे ताकतवर है, तो विधायिका विधेयक पास करती है, प्रस्ताव पास करती है, बिल पास करती है, ठीक है। तो ये प्रस्ताव पास करके कार्यपालिका में जैसे राष्ट्रपति इम्पीचमेंट लगा करके उसको हटा सकती है, और न्यायपालिका में जैसे जजेस हैं उनको भी हटा सकती है प्रस्ताव पास करके, ठीक है। तो सबसे ताकतवर कौन हुआ? विधायिका। प्रश्न संख्या बारह, निम्नलिखित में से कौन कार्यपालिका में स्थायी रूप से रहते हैं? तो इसका आंसर आएगा सचिव और अधिकारी। तो ये परमानेंट कार्यपालिका में रहते हैं, ठीक है। जैसे स्टेट में राज्यपाल आ गया, सेंटर में राष्ट्रपति आ गया और मंत्रिमंडल आ गए, तो ये पाँच साल के लिए होते हैं और उसके बाद स्थानांतरण हो जाते हैं। तो परमानेंट कौन होते हैं इनमें? सचिव और अधिकारी होते हैं। प्रश्न संख्या तेरह, निम्नलिखित में से कौन कार्यपालिका में चुनकर आते हैं? तो इसका सही आंसर होगा मंत्रिमंडल। देखिए अधिकारी और सचिव इनकी एजुकेशनल एबिलिटी के हिसाब से सिलेक्शन होती है, ठीक है। तो इलेक्टेड पर्सन पूछ रहा है तो इलेक्टेड जैसे राष्ट्रपति हो गया और मंत्रिमंडल हो गया, तो इनकी इलेक्शन होती है, ठीक है। तो ये चुनकर आते हैं। प्रश्न संख्या चौदह, अपराधी को पुलिस रिमांड पर कहाँ से लिया जाता है?
तो इसका सही आंसर होगा जेल। देखिए, अपराधी को अपराध करने के बाद कोर्ट में पेश किया जाता है तो कोर्ट उसको जेल में रखती है, परमानेंट उसको जेल नहीं होती है, ठीक है। तो पुलिस वहाँ से पुलिस रिमांड पर सबूत जुटाने के लिए ले लेती है। प्रश्न संख्या पंद्रह, अगर किसी अपराधी ने बड़ा अपराध नहीं किया है तो उसको लिया जा सकता है। तो इसका आंसर आएगा जमानत पर। देखिए, अगर किसी अपराधी ने कोई बड़ा अपराध कर दिया है तो उसको रिमांड पर लिया जाता है, पुलिस रिमांड पर या फिर जुडिशियल रिमांड पर। जैसे छोटा अपराध कोई चोरी की है ऐसे, तो उसको जमानत पर लिया जा सकता है। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।